क्या आप जानते हैं कि दुनिया की पहली सफलतापूर्ण कार कब बनी थी और किसने बनाई थी? तो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो चलिए जानते हैं। Carl Benz, German mechanical engineer Carl Benz ही वह पहले व्यक्ति थे जिन्होंने 1885 में इंटरनल कम्बशन इंजन से चलने वाली पहली कार बनाई थी। बेंज द्वारा बनाई गई पहली कार आज की कारों से बिल्कुल अलग थी। वह एक तीन पहिया वाहन की तरह दिखती थी, जिसमें लगभग साइकिल के आकार के पहिए लगे हुए थे। उस कार का नाम मोटर वैगन था। उस मोटर वैगन में नौ सौ चौवन सीसी का हल्का इंटरनल कम्बशन इंजन लगा था, जिसे स्वयं कार्ल बेंज ने डिज़ाइन किया था। उसे चलाने के लिए पेट्रोल का इस्तेमाल किया जाता था। हालाँकि कार्ल बेंज ने सन अठारह सौ पचासी में ही मोटर कार बना ली थी, लेकिन उन्हें उस आविष्कार के लिए पेटेंट जनवरी अठारह सौ छियासी में प्राप्त हुआ। पहली बार उस मोटर कार का सार्वजनिक प्रदर्शन 3 जुलाई अठारह सौ छियासी को जर्मनी के मानहाइम शहर में किया वाली पहली मोटर कार बेंज वैलो सन अठारह सौ चौरानवे में बनाई थी, जिसे तीन हॉर्स पावर का इंजन लगा था और अधिकतम रफ्तार 20 किलोमीटर प्रति घंटा थी। बेंज वैलो दुनिया की पहली प्रोडक्शन मोटर कार थी। का उत्पादन आम लोगों के लिए शुरू किया गया। अठारह सौ चौरानवे और 1902 के बीच कुल 1200 बेंज वीलो का निर्माण किया गया था।
यह वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल tech smart gyan को सब्सक्राइब करें।